इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे स्मार्ट टीवी के अंदर हमारा जो FX File Manager है, इसमें कोई भी फ़ाइल शो नहीं कर रही है, यानी कि चल नहीं रहा है हमारे स्मार्ट टीवी के अंदर। और नीचे इस तरीके से भी लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर FX not been generated access to read files, photos, medias, this device main storage without access majority of feature. देखिए यहाँ पर अगर इस तरीके से लिखा हुआ आ जाता है तो आप इसको यहाँ से ईजिली इसके नीचे जाकर फिक्स कर सकते हैं। लेकिन अगर मान के चलिए ये नहीं लिखा हुआ रहा है और ये एप्लीकेशन वर्क नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, देखिए यहाँ से आप बैक ला दीजिए, ठीक है, और डायरेक्ट जाइए आप जो है यहाँ पर सेटिंग्स में, ठीक है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर जो चाहिए आप ऐप्स के अंदर जाइए। अब यहाँ पर जो हमारी FX है एप्लीकेशन, इसको खोल लेना है। इसकी परमिशन में जाइए यहाँ पर और इसकी परमिशन को अलाउ कर दीजिए यहाँ पर, ठीक है, अलाउ करके, ठीक है, और लोकेशन को भी यहाँ पर अलाउ कर दीजिए। उसके बाद रिटर्न ला दीजिए आप यहाँ पर और एप्लीकेशन को यहाँ से क्लिक करके खोल लीजिए और इसे यहाँ पर एप्लीकेशन को खोलिए। यहाँ पर अब आपको क्या करना है, इनेबल एक्सेस पर जाना है और यहाँ पर जो है ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है ये आपकी खुल जाएगी। देखिए कोई भी, देखिए यहाँ पर अब मैं विंडो खोल कर दिखाता हूँ, कोई सी भी ये आ गई एप्लीकेशन वगैरह। तो ये छोटा सा प्रोसेस रहता है इसका, सिंपल सा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।